नमस्का दर्शिक मित्रों आपजुरिया चोयनेन न्यूज हुँ छोयंकर पिदा पटेल हावे चोय अगतना समाचार मैदर्पुरा पोलिस ने मली सफड़ता 1.822 ग्राम गोल्ड डस्ट पावडर नी चोरी करना टोलकी ने सर्पी पाड़ी मैदर्पुरा पोलिसे छा आरोपी नी करी धर्पकड उत्तप्रदेश अने दिल्ली थी आरोपी नी कराई धर्पकड मैदर्पुरा पोलिसे आरोपी अनु कुमार माता प्रसाद नीशाद सोनु रामभड बींद संधिप राजुबै बींद क्रिश्ना उर्पे कानो अमरनात गुपता राहुल आतमारां बींद रोशनलाल प्रसाद ग्राम सोनु कब्जे करियु आरोपी रोशन्तता राहुल पासे थी 655 ग्राम मलिकूल एक किलो ग्राम अठाणो ग्राम सोनु रिकवर करियु आरोपी ओ मुंबै अने सुरत मा जुदी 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 ज्वेलर्स कंपनियोंमा काम करता हता चैरे वदू जोई बिल्डिंग मा प्रवेश्या हता वेंटिलेशन वाटे राक्वा मा वेल एक जस भेलनी जग्या तोड़ी गोल्ड रिफाइनिंग विभाग मा प्रवेश करियाती चोरी एक करोड पीस तालिस लाग छे तालिस हजार नी चोरी करियाती एनन न्यूज सूरत दर्शक मीत रो एनन न्यूज ने लाइक शेर सब्सक्राइब करो वे लाइकल प्रेस करो जेती आपने नोटिफिकेशन स्मणती रहे तो वही का ही रहने वाला उसी जेलर्स में ही काम करने वाला एक इमलोई अनू कुमार स्नोप माता प्रसाद निशाद ये मूर रूप से सुल्तानपुर का रहने वाला है और अभी पिसले तेड़ महिने से यहाँ पे काम कर रहा है उसका CCTV का मोमेंट नेक्स दिन का जब दुकान का देखा गया जोलर्स का तो उसका मोमेंट जो वो बहुत डाउटफुल लगा तो चोरी के बाद में उससे पूस्ताज की गई आस पास के CCTV खंगा ले गए तो उसने सारी कहानी बताई कि यह साथ लोगों ने मिलके और यह जो 1822 ग्राम 24 केरिट गॉल्ड पाउडर चोरी हुआ है उस चोरी को यह साथ लोगों ने अंजाब दिया इसमें पहला वेक्ति जो है वो यह अनू कुमारी है यह डेड़ महिने से यहीं पर काम करता है और इसने यह टिप दिया कि यहां पर कई कई बार बहुत बड़े अमाउंट में गोल्ड आता है रिफाइनिंग के लिए और वो एक दू दिन तक यहां पर पढ़ा रहता है और यहां सेकुरिटी गार्ड में नहीं है यह अमरोली में रहता है और सुल्तानपूर यूपी का रहने वाला है जिस रात इन्होंने प्लानिंग किया तो इसका रोल था कि यह नीचे खड़ा होके और निगरानी करेगा चारो दरगा दूसरा जो आरोपी था वो सोनू सनोप रामफल है यह सुल्तानपूर यूपी का रहने वाला है और यहां डबोली च्यार रस्तापिक रामदेव ऐलूमेनियम है उसमें यह काम करता है और 4-5 महिने पहले यह सूरत आया था उससे पहले गोल्ड रिफाइनिंग का काम करता था मुंबई में लेकिन इसकी जो कंपनी थी वो कारा ज्वेलर्स करके थी वो मुंबई में अपना कारोबार बंद करके चायना चली गई इस वज़े से बिरोजगार हो गया था और फिर यहां के इसने इलूमेनियम का काम करना शुरू कर दिया और यह भी जब चोरी हुआ तब यह नीचे खड़ा होके यह और अन्नू रोड के दोनों साइट में खड़े होके और रोड से वोच कर रहे थे तीसरा आरोपी जो है वो कृष्णा पूर पे कामना है यह गोरखपूर यूपी का रहने वाला है और इसका परिवार जो है वो सुरत में ही रहता है यह भी रामदेव इलूमेनियम में ही काम करता है इसके फादर भी वहीं पे काम करता है यह बॉन एंड बोटप सुरत में ह और यह Honda Sign गाड़ी जो है वो लेकर के आया था इन आरोपियों जब यह चोरी हो गई थी तो चोरी होने के बाद यह चोरी वाली जगह से इनको ले जाके एक आदमी के रूम पे यह लोग इकटे हुएते सारे वहां तक यह इनको Honda Sign से लेकर गया और उसके बाद में इसके पास म इनवा गाड़ी है तो वो इनवा गाड़ी में सब को बिठाके और सूरत रेल्वे स्टेशन तक छोड़ गया था चोथा अरोपी जो हो संदीप है यह जहां पे चोरी हुई उसके पीछे नीम का पेड़ है तो नीम के पेड़ पे चड़ करके यह उसकी चट पे गया और पांचवा रोपी है वो राहूल है यह सुल्तानपूर यूपी का रहने वाला है यह 26 तारिक की नाइट को यहां पे आया था इसे सोनु ने बुलाया था पहले इन लोगों की कई दिन से प्लानिंग चल रही थी तो इसको फोन करके बुलाया था कि इस तरह का एक काम करना है तुम एक दिन आजो छटा आरोपी जो है वो रोशन है वो भी सुल्तानपूर यूपी का रहने वाला है उसको भी सोनु ने बुलाया था 21 तारिक को तो दो लोग जो राहूल और रोशन है उनको सोनु ने कोन करके यहां पे बुलाया था और 21 तारिक को यह रोशन आया उसक तो अभी ढूंडने के लिए हमारी टीम जो है वो उत्रप्रदेश में लगी हुई है टोटल जो अभी तक गॉल्ड रिकवर हुआ है वो 1099 ग्राम गॉल्ड है वो रिकवर हो गया है और एक आरोपी अभी बाकी है तो उसके पास से कितना गॉल्ड और रिकवर होता है वो अभ पाद में एक बाइक के उपर ये लोग वहां उस जगह पे चकर काटके भी आये थे उससे पहले इन्होंने दो तिन जगह और भी देखी थी पिसले कुछ दिनों में कहां कहां पे चोरी की जा सकती है पर कहीं जगह पे CCTV का नेट्रोप बहुत अच्छा था कहीं जगह पे सेक दिप के घर पे बेटे वहां चोरी करने का एक बज़े ये लोग निकले और निम के पैड़ से उपर चड़े दो लोगों ने नीचे रेकी किया और एकजोस्ट फैन जो है उसको तोड़ करके वहां से घुजे और ये सारा समान इन्होंने वहां से चोरी किया उसके बाद में सामान को सबी का बराबर हिस्सों में नोने बाटा, दो लोगों को इन्होंने 18-18 गराम पो एक्ष्ट्रा दिया और बाकि लोगों को बराबर 19-20 गराम ओस होना आया और इन लोगों की किसी की भी कोई क्रिमिनल इस्टे नहीं है और सारे लोग ये 8-week क्लास से लेके 10-12-22 फ पकड़ने के लिए हमारी टीम उत्तरप्रदेश गई हुई है, वो पकड़ा जाएगा, उसके पास कितना और माल लिकवर होता है, तो आपको आगे बिरिफ़कर करने के लिए पुलिशनी कितने टीम अरियर कैसे पूछी है, इनके लिए कई सारी टीम हम लोगों ने बनाई कि तुरंत जैसा हम यहां पे CCTV देखना हम लोगों ने चालू कर दिया था, तो यह लोग मुह बांद के आये थे, तो पहले यह लोग यहां से बाइक से भाग के गए, फिर वहां से इनोवा गाड़ी ली, यह सब जीजे हम ट्रेक कर रहे थे, पर मिन वाइल हमने अगले दिन, जो यहां पे काम करता है लड़का अनू करके, वो भागा नहीं था, वो वहीं पे था, ताकि उस पे सक नहीं जाये, और वहीं पे काम कर रहा था, तो उसका CCTV में हमारे सर्विलेंस की टीम जब वहां पे गई, कटना इस ताल पे, तो उन्होंने स्क्रीम में देखा, कि CCTV में जब देख रहे हैं तो उसका मोमेंट बहुत अब नॉर्मल था, तो वो कभी उटके इदर जा रहा था, कभी उदर जा रहा था, कभी जा खिड़की तूटी उसको देख रहा था, तो इस वज़े से उस पे डाउट गया, उसको पकड़के बिठा के पूछा, तो थोड़ी इसे एक लड़का जो है, उसका घर पे होम लोन की एमाई चल रही थी, तो उसको पैसे की सब ज्यदा जूरत थी, तो उसने इन सब लोगों को तयार किया, कि यहां पे बहुत बड़ी मातरा में जो है, वो सोना की,